दोस्तों, bigboss OTT से बाहर आने के बाद में फलक नाज का इंटरव्यू आ चुका है। फलक नाज से क्या क्या सवाल पूछे गए और उन्होंने किस सवाल का कैसे जवाब दिया, आइए बात करते हैं इस वीडियो में। फलक नाज से पूछा गया कि आपको विनर कौन लगता है, तो फलक नाज ने एक नहीं दो विनर बताए। पहला तो fukra Insaan यानी कि अभिषेक। उन्होंने कहा कि मुझे अभिषेक के अंदर विनर की सारी क्वालिटी नज़र आती है। दूसरा, उन्होंने घुमाते फिराते हुए पूजा का नाम लिया। दरअसल पूजा के साथ में उनकी काफ़ी अंदर बन रही थी। दूसरा यह है कि पूजा हर एक से बात करती हुई नज़र आती है, जिसकी वजह से फलक नाज ने पूजा का नाम लिया। आपको बता दें कि पूजा और फलक है, इनकी काफ़ी अच्छी दोस्ती थी bigboss हाउस के अंदर। शायद इसी वजह से पूजा का नाम लिया गया है, एलविश का नहीं। जब उनसे पूछा गया कि आपको सबसे इरिटेटिंग कौन लगता है, तो उन्होंने कहा कि मुझे मनीषा और एलविश बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते, वो इरिटेट भी करते थे और बदतमीज़ी भी करते हैं। उन्होंने मनीषा को कहा कि मैं मन, मुझे मनीषा बिल्कुल भी पसंद नहीं है, उनकी हरकतें मुझे पसंद नहीं हैं। तब उनसे पूछा गया बेबिका के बारे में, तो उन्होंने कहा कि बेबिका बहुत ही बदतमीज़ है, वो घर में सबके साथ बदतमीज़ी करती है, ना वो बड़ा देखती है ना वो छोटा देखती है। जब वो बदतमीज़ी पे आती है तो वो किसी को भी नहीं छोड़ती। जब उनसे अविनाश और उनके रिलेशन के बारे में पूछा जाता है तो वो जवाब घुमा फिरा के देती है कि वो मेरे अंदर भी अच्छे दोस्त थे और बाहर भी मैं उनसे दोस्ती का ही रिश्ता रखूँगी। इसके अलावा मैंने उनके बारे में कभी कुछ भी ऐसा नहीं सोचा और ना ही कभी ऐसा कुछ हो सकता है। आपको बता दें कि bigboss हाउस के अंदर अविनाश और फलक हमेशा एक साथ रहते थे। जहां अविनाश ने अपने प्यार का इजहार फलक के सामने कर दिया था, वहीं फलक ने उनको इस चीज़ के लिए मना कर दिया था। तब उनको उनसे एलिमिनेशन के बारे में पूछा गया तो फलक ने जवाब दिया कि मुझे नहीं लगता कि मेरा एलिमिनेशन फेयर है, मुझे घर वालों ने गलत तरीके से निकाला है, मुझे डिज-, मैं डिज़र्व करती थी वहाँ पर रहना। आपको बता दें कि अगर वोटिंग की बात करें तो वोटिंग को भी फलक नाज सबसे नीचे थी, वोटिंग की वजह से भी वो बाहर होने वाली थी, लेकिन salman khan और टीम ने काफ़ी उनको बचाने की कोशिश की, जिससे घर वालों के हाथ में बात दी गई। उन्हें लगा कि जैद बाहर हो जाएगा, लेकिन वहाँ घर वालों ने जब फलक नाज का नाम लिया तो salman khan वहाँ कहते हुए नजर आती है कि जो लड़की खेलना चाहती है, अंदर रहना चाहती है, आप उसे बाहर निकाले हो, लेकिन जो खेलना नहीं चाहता, अंदर नहीं रहना चाहता और जीतने में जिसका कोई इंटरेस्ट नहीं है, आप उसे रख रहे हो, यानी कि जैद को रख रहे हो। लेकिन फिर भी फलक नाज फाइनली बाहर हो चुकी है।